हलवाई जैसी बिना प्याज लहसुन के सब्ज़ी, ये मैंने रिफाइंड लिया है और इसमें लाल साबुत मिर्ची डाली है और तेज़ पत्ता डाला है और बड़ी काली इलायची डाली है और साबुत मेथी दाना डाला है जो मैंने क्रश करके डाला है और टमाटर डाले हैं जो मैंने रफली काट लिए थे और इसमें हरी मिर्च भी डाल दी थी। अब धीरे से इसको मिलाएँगे हम धीमी आंच पर ताकि हमारा मसाला जले ना। और इसमें मैंने नमक डाला है और अपने टेस्ट के अनुसार आप कम ज़्यादा नमक कर सकते हो। हल्दी डाली है, ये सब मसाले मेरे घर में ही पीसे हुए हैं। मार्केट का मसाला मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ। और ये साबुत धनिया डाला है, गरम मसाला डाला है। घर के मसाले की बात ही कुछ अलग होती है। बाज़ार के मसाले में मिलावट होती है, ना खुशबू होती है और हेल्थ के लिए भी अच्छा नहीं होता। और ये मैं साबुत धनिया डालना भूल गई थी। अब बहुत सारे काम में आज शराब था और ये अदरक क्रश करके डाला है। टाइम बहुत कम था, आज मेरी मेड भी नहीं आई थी और अभी मुझे बहुत सारी सब्ज़ियाँ बनानी हैं। बगल में मैंने साइड में खीर बनाने के लिए रखी हुई, इसकी खीर की वीडियो मैं नेक्स्ट उसमें शेयर करूँगी आप लोगों से। बहुत ही यम्मी यम्मी खीर बनाई थी और मैं मैंने इसमें हींग डाला है, जो हींग के बिना ये सब्ज़ी अधूरी लगती है और मैंने जीरा डाला है। इसको हम अच्छी तरह मिक्स करके मिला लेंगे। टेंशन नहीं करनी, अगर हम कोई चीज़ भूल भी जाते हैं तो साइड में ऐसे करके डाल सकते हैं कि दिमाग इतना वो रहता है। अब दिमाग में कुछ कुछ चलता रहता है, ये काम करना, ये काम करना, ये सभी के साथ होता है अक्सर। तो इसलिए मैंने सोचा आपके साथ भी ये सब्ज़ी शेयर करूँ आज। आज बहुत काम है मेरे को, अभी कद्दू की सब्ज़ी, कचौरी, भगोरी सब बनाना, ये मैंने इसमें देगी मिर्च डाली है, थोड़ी सी लाल मिर्ची डाली है और मैं अब इसमें अच्छी तरह मिलाऊँगी इसको। तब तक जब तक इसका, इसमें मैंने उबलता हुआ ये पानी डाला है ताकि जल्दी सब्ज़ी बन जाए और इसको मैंने अब ढक दिया ताकि ये अच्छी तरह टमाटर मैश हो जाए इसका मसाला। और इसमें मैंने साबुत काली मिर्च डाली है और अब इसको मिलाएँगे अच्छी तरह जब तक इसका तेल साइड में से छूटना शुरू हो जाएगा तो समझे हमारी मसाला तैयार हो गया है। और ये इस सब्ज़ी का भंडारे जैसा टेस्ट आता है, अक्सर भंडारे में बनती है इस तरह की सब्ज़ी और बहुत ही यम्मी लगती है। जो बहुत से लोगों घर में प्याज लहसुन नहीं खाते खाते तो हम इस तरह से झटपट वाली सब्ज़ी तैयार कर सकते हैं। और और ये मैंने इसमें उबले हुए आलू डाले हैं, बहुत ज़्यादा क्रश किया है ताकि इसकी सब्ज़ी थिक बने, क्योंकि हमने और इसमें ज़्यादा मसाले नहीं डाले प्याज के। तो पूरी के साथ अक्सर थिक वाली सब्ज़ी अच्छी लगती है, तरी वाली सब्ज़ी रोटी के साथ अच्छी लगती है। तो इसलिए मैंने इसको इस तरह ज़्यादा क्रश किया है और अच्छी तरह सारे ही जो आलू हैं उसको मैश कर लेंगे। और इसमें मैंने गर्म उबलता हुआ पानी डाला है ताकि और जल्दी सब्ज़ी बने, ज़्यादा टाइम ना लगे सब्ज़ी बनाने में, क्योंकि मुझे अभी बहुत सारे काम पड़े हैं दिमाग में, वही बातें चलती रहती है, ये करना वो करना।
और फिर मैंने पानी डाला, उसकी मेरे को लगा कि थोड़ा सा और डलेगा इसमें, फिर मैं इसको थोड़ा ढककर एक दो उबाल आने तक पका लूँगा। इसमें मैंने सूखी मेथी डाली है, इससे सब्ज़ी का टेस्ट बड़ा ही उभर कर आता है। और मैंने ये देसी घी का तड़का जो तैयार किया था, मैंने इसके ऊपर से डाल दिया। हमारी सब्ज़ी अब एकदम रेडी हो गई है और इसको पूरे के साथ, कचौरी के साथ, किसी की भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। और हमारे पंडित जी ने भी दस बजे आना था, बहुत सारे काम थे, ये सब्ज़ी।